ये तमाम मसला है। ये सीधा और सीधा धर्म युद्ध है कि यूनिवर्सिटी में आडंबर पाखंड पढ़ाया जाएगा कि यूनिवर्सिटी में साइंटिफिक नॉलेज दिया जाएगा। ये धर्म युद्ध है संविधान एक तरफ़ है और आरएसएस एक तरफ़ है। ये सीधा बुद्धिवाद और आस्था के बीच लड़ाई है। वो चाहती है कि यहाँ पे एकदम पूरा और पूरा मनुस्मृति पढ़ाई जाए। हिंदू स्टडी सेंटर खुल रहा है। यहाँ गोमूत्र गाय ये सब पढ़ा जाए। यूनिवर्सिटी इस काम के लिए बना था। तो ये हाल है लग रहा है कि देश दोबारा जो है ये गुलाम बन गया है। ये मनुस्मृति या गुलाम बनाने की तैयारी है इसलिए इसको खाली आप सिम्टम समझिए। ये एक इंडिविजुअल RATAN LAL और सूरज मंडल और इसकी लक्ष्मण की लड़ाई नहीं है। ये लड़ाई पूरे आने वाली जनरेशन की लेकिन इस सरकार में MODI सरकार में जो कि आरएसएस के खुद जो है प्रधानमंत्री कह रहा हूँ अभी वाइस चांसलर प्रिंसिपल तो छोटे मोटे लोग हैं। ये पूरा यूनिवर्सिटी को जो है ना कैप्चर एक तरह लग रहा है कि भारत को उन्होंने कब्जा कर लिया है यूनिवर्सिटी को कब्जा कर लिया है। इनके खिलाफ आंदोलन चलाने की ज़रूरत है इनको सबसे पहले इनको हराना ज़रूरी है।
यादव को सुना, तमाम लोगों को सुना, क्या लगता है किधर जा रहा है शिक्षा, किधर जा रहा है विश्वविद्यालय, किधर जा रहे हैं सारी, सारी चीज़ें?
अभी तो आज आप मेरे घर पे हैं और आप सब जानते हैं कि यहाँ पे मीटिंग होती रहती है, पॉलिटिकल मीटिंग भी होती है, लीडर्स भी आते हैं, अभिनेता भी आते हैं, पत्रकार भी आते हैं।
हाँ। हम्म। पत्रकार
तो आज सुबह से कई बार फ़ोन आ लिया पुलिस का मुझे, और आप में से कुछ लोग आए हुए तो प्रिंस यहाँ कहा गया कि एडमिन ने जो है मना किया है।
हम्म। मना किया है।
फिर मैं वहाँ गया, हमने किसकी हिम्मत है कि क्यों मना किया भाई, मेरे घर पे तो आ ही सकते हैं लोग।
हम्म।
तब ये प्रेस वार्ता यहाँ पे हो पाई है।
हम्म।
और मूलतः बेसिक बात यह है कहना कि ये बेसिकली एक धर्म युद्ध है।
हम्म।
LAXMAN YADAV ये सब घटना है, संकेत है ये सब।
हम्म।
और इस तरह से सैकड़ों टीचर्स निक, निकाले गए हैं यहाँ से।
हम्म। हम्म।
रितु का मसला सामने ही है, बहुत सारे एस सी एस टी के टीचर्स हैं, उनको प्रमोशन रोके हुए हैं।
हम्म।
तो ये तमाम मसला है। ये सीधा और सीधा धर्म युद्ध है कि यूनिवर्सिटी में आडंबर पाखंड पढ़ाया जाएगा कि यूनिवर्सिटी में साइंटिफिक नॉलेज दिया जाएगा।
हम्म।
ये धर्म युद्ध है, संविधान एक तरफ है और आरएसएस एक तरफ है।
हम्म।
ये सीधा बुद्धि बुद्धिवाद और आस्था के बीच लड़ाई है।
हम्म।
तो मुझे कुछ अटपटा नहीं लग रहा है, लेकिन ये है कि अगर चुप रहें तो ये उसी तरह से है कि जब आप दाना खाते रहते हैं तो एक मुर्गा कटता है, दूसरा दाना चुगता रहता है कि मेरा नंबर नहीं आएगा, अगली बार पता लगता है कि उसी का नंबर आ गया।
हम्म। हम्म।
तो विश्वविद्यालय किस शब्द शब्द से बना है? विश्व से। इसका मतलब है दुनिया के तमाम जो विचारधारा है वो आएँगी जाएँगी, यहाँ पर विमर्श होंगे, तमाम होंगे। आरएसएस के लोग भी यहाँ पे हैं, यहाँ पे अम्बेडकरवादी भी रहेंगे, सब समाजवादी भी, तमाम तरह के लोग रहेंगे, विमर्श होगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस सरकार में, MODI सरकार में, जो कि आरएसएस के खुद जो है प्रधानमंत्री कह रहा हूँ, अभी वाइस चांसलर प्रिंसिपल तो छोटे मोटे लोग हैं, ये पूरा यूनिवर्सिटी को जो है ना कैप्चर एक तरह लग रहा है कि भारत को उन्होंने कब्जा कर लिया है, यूनिवर्सिटी को कब्जा कर लिया है।
हम्म। प्रधानमंत्री। हम्म। हम्म।
सारा का मैं अपील कर रहा हूँ कि आप एक बार जितने प्रिंसिपल बने हैं, जितने प्रोफेसर प्रमोट हुए हैं, जितने अपॉइंटमेंट हुए हैं, उस सब का एक बार जो है आप खाली एक इंक्वायरी करवा लीजिए, मार्कशीट सर्टिफिकेट इंक्वायरी करा लीजिए, आर्टिकल पता करा लीजिए, आधे लोग जेल में रहेंगे। मैं बहुत ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, आधे लोग जेल में रहेंगे। तो ये फर्जीवाड़ा लोग फर्जी करके जितने यहाँ काबिल लोग पढ़ाने वाले, लंबे समय से पढ़ाने वाले लोग हैं, वो सबको हटा के और सीधे और सीधे सबका मोबाइल चेक किया जाए, एक्सपर्ट, प्रिंसिपल और जितने वीसी नॉमिनी आए हैं सबका मोबाइल नंबर चेक किया जाए, उसका बातचीत किससे किया है, किससे किस समय बात किया, इंटरव्यू कब हो रहा है, सब आपको दूध का दूध पानी का पानी सामने आ जाएगा। बेसिक बात है कि आरएसएस की विचारधारा जो डाइसेंट को बर्दाश्त नहीं करती है, डाइसेंट को बर्दाश्त नहीं करती है। वो चाहती है कि यहाँ पे एकदम पूरा और पूरा मनुस्मृति पढ़ाई जाए, हिंदू स्टडी सेंटर खुल रहा है, यहाँ गोमूत्र गाय ये सब पढ़ा जाए, यूनिवर्सिटी इस काम के लिए बना था। इसलिए एक तरफ मैं कह रहा हूँ कि एक तरफ अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू, गांधी की विचारधारा होगी, उनमें वेरिएशंस होंगे, और ये तीनों जो है गोलवलकर और सावरकर के विचारधारा के खिलाफ थे, और लग रहा है कि आरएसएस ने इस देश पर कब्जा कर लिया है। इसलिए ये घटना नहीं, ये संकेत है, इस तरह की घटनाएं होंगी। इसलिए पूरे नेशन वाइड इनके खिलाफ आंदोलन चलाने की ज़रूरत है। इनको सबसे पहले इनको हराना जरूरी है,
हम्म।
ये सबसे अहम मुद्दा है, क्योंकि ये कुछ मतलब कहीं आप चिट्ठी लिखिए वाइस चांसलर को, प्रिंसिपल को कोई जवाब नहीं देगा।
हम्म।
अरे वाइस चांसलर के अंडर में थोड़ी काम करते हैं हम, हम प्रिंसिपल के अंडर में थोड़ी काम करते हैं, वो कलीग है, वो एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होंगे।
हम्म।
तो मैं कुछ लिख के दूँ कोई जवाब नहीं, लेकिन उस संघ कार्यालय से कोई लिख के आ जाएगा, आरएसएस का संघ ही लिख के देगा तो उस पर तुरंत कार्रवाई हो जाएगी।
हम्म।
ये प्रेस वार्ता करना, अपनी बात रखना, ये तो हमारा फंडामेंटल राइट है।
राइट से।
तो क्यों पुलिस हमसे फ़ोन करके पूछ रही है? अभी शाम में भी एक स्टाफ आया, बोला कि यहाँ के क्लिपिंग चाहिए, हम बोले शाम में जाओ, पूरे सोशल मीडिया पे क्लिपिंग क्लिपिंग मिल जाएगा।
हम्म।
तो ये हाल है, लग रहा है कि देश दोबारा जो है ये गुलाम बन गया है, ये मनुस्मृति या गुलाम बनाने की तैयारी है। इसलिए इसको खाली आप सिम्टम समझिए, ये एक इंडिविजुअल RATAN LAL और सूरज मंडल और इसकी लक्ष्मण की लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई पूरे आने वाली जनरेशन की है।
हम्म।
शुक्रिया।
आने वाली जनरेशन की है तो जी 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 जी।
एक अपील मैं करना चाहूँगा। अभी जो तमाम शिक्षक यहाँ हैं और डॉक्टर RATAN LAL जी के यहाँ उपस्थित है, मैं दो अपील, एक तो तमाम राजनीतिक दलों से करना चाहूँगा जो शोषित समाज के हित साधते हैं, खुद को दलित पिछड़े और आदिवासी और अल्पसंख्यक के हितैषी कहते हैं, वो इस तरह की घटना पर अपने अपने पार्टी में रिपोर्ट दें और अगर संभव हो तो हस्तक्षेप करें। और दूसरा, मैं तमाम ऐसे लोग जो इंसाफ पसंद है, संविधान के पक्ष में, उनसे पूछता हूं कि विश्वविद्यालय को आरएसएस मुक्त होने के लिए क्या आप लोग भारत बंद में साथ देंगे कि नहीं, इस पर विचार करें।
चलिए।
जय संविधान।